सस्ती लोकप्रियता के लिए नेताओं का सबसे फेवरेट टॉपिक धर्म या फिर मजहब है। नेता जानबूझकर किसी धर्म पर लक्ष्मण रेखा को लांघते हुए एक टिप्पणी करते हैं। टिप्पणी के बाद हंगामा मचता है, विरोध प्रदर्शन होता है और टिप्पणी करने वाले नेता सुर्खियों में।
दिन रात हिंदू मुसलमान करने वाली गोदी मीडिया ने शायद अब हिंदू मुस्लिम करने से तौबा तिल्ला करने जा रही है। अंजना ओम कश्यप की ये वीडियो देखकर ऐसा ही महसूस हो रहा है, लेकिन अगर ऐसा हो जाए तो फिर इनकी दुकान कैसे चलेगी, सवाल तो ये भी उठता है। लेकिन बहरहाल अंजना ओम कश्यप का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें मैडम हिंदू मुसलमान करने का सारा ठेकरा नेता पर फोड़ रही हैं। मैडम कह रही हैं कि हमारे नेता चाल चरित्र की बात करते हैं, लेकिन इसके उल्टा जनता के बीच छाप छोड़ने के लिए भड़काऊ भाषण का प्रयोग करते हैं।
हमारे नेता चाल चरित्र और सुचिता की बात करते हैं, लेकिन इससे उलट जनता के बीच अपनी छवि की छाप छोड़ने के लिए भड़काऊ भाषणों का प्रयोग।
दरअसल अंजना का ये वीडियो उस समय सामने आया जब एक भाजपा के नेता टी राजा सिंह नाम के व्यक्ति ने नबी की शान में गुस्ताखी की। इस मामले पर अंजना का ये वीडियो काफ़ी सराहनीय है, लेकिन क्या अंजना ओम कश्यप इस बात पर डटी रहेंगी, टिकी रहेंगी और इस तरह की सांप्रदायिक नेता के खिलाफ बोलती रहेंगी? रसूख के साथ तो मैं भी नहीं कह सकता और शायद आप भी नहीं। बहरहाल अंजना की ये रिपोर्ट देखकर ऐसा ही लगता है कि मैडम ने BJP से पलटी मार ली, लेकिन ये सब बातें पानी के बुलबुले की तरह है जो देर तक नहीं ठहरता। ठीक इसी तरह मैडम की निष्पक्षता देर तक नहीं रहने वाली। यही कारण है जैसे ही अंजना की ये रिपोर्ट सामने आई, लोग भी अंजना की खिल्ली उड़ाने लगे। एक यूज़र ने लिखा, सबसे पहले तो आज तक जैसे न्यूज़ चैनल पर भी भड़काने जैसे डिबेट, भड़काने जैसे हेडलाइन पे लगाम लगाने की ज़रूरत है। एक दूसरे यूज़र ने लिखा, बिका हुआ पत्रकार आतंक से भी ज़्यादा खतरनाक है, वैचारिक प्रदूषण सारे समाज को गंदा कर देता है। एक दूसरे यूज़र ने लिखा, नफरत फैलाने की शुरुआत तुम्हारी मीडिया से हुई। अगर मीडिया चैनल डिबेट में नफरत वाली भड़काऊ बयानबाजी नहीं होती तो संविधान शर्मिंदा नहीं होता। अब संविधान कानून के तहत सबसे पहले तुम जैसे उकसाने और नफरत फैलाने वाले लोग और चैनल वालों पर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। नफरत की जड़ चैनल है। दोषी तो सबसे पहले दलाल मीडिया पत्रकारिता है, जिसने डिबेट में नफरत की शुरुआत की है, भावनाओं को भड़काने का काम किया। सबसे पहले सजा कानूनी कार्रवाई इन्हीं पर होना चाहिए। पहले खुद देश को नफरत की आग में झोंकते हैं, फिर बचाने के लिए दूसरों को दोषी बताते हैं। दलाल जनता को बेवकूफ़ समझते हैं। तो आप मीडिया को लेकर क्या सोचते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।